एक पॉइंट आता है डेपरिशेशन वाट डेपरिशेशन एक बात बताईए अगर आप लोग कोई समान फॉर एक्जामपल आप एक बाइक खरीद कर लेकर आएं क्या उस बाइक की वैल्यू पचाजार रुपे की थी क्या वाइक थी उसकी वैल्यू छे महीने बाद भी पच पचाजार से कम हो जाएगी क्योंकि वो सेकिरेंड हो जाएगी जितनी वैल्यू घटी है उस वैल्यू कोई क्या बोलते हैं है डेपरिशेशन यहींफ फॉल इंद वैल्यू ओफिक्स एसट इस नोन अज डेपरिशेशन आपके एसिड्यू वैल्यू डिूट यू यूसे य नॉर्मल वेयर टियर या यूसेज की वएसे या फिर औप्सोलेंसे की वएसे आपने कोई गुड्स खरीदा था question में depiction लिखा हो consumption of fixed capital replacement cost capital consumption allowance तीनों नाम depiction के ही है कोई भी नाम numerical में पूछा जा सकता है आप यह नहीं कह सकते हैं हमें पता नहीं था depiction को यह कहते हैं depiction का amount कैसे निकलता है कितने रुपे का आपने acid खरीदा कितने कि उसकी value थी उसे minus करकर divide कर दीजे कितने साल वो चलेगा example देखिए एक goods आपने खरीदा 10,000 रुपे गा इसकी life मैं मान के चल रहा हूँ यह cost हो गई life is की 10 साल और मैं मानो 10 साल बाद यह खराब हो जाएगा तो कबाड़ी के पास कितने का चला जाएगा बेटा मान के चल रहे हैं 2000 रुपे की scrap value होगी यहनि कबाड में कितने का बिख जाएगा 2000 रुपे का कबाड में बिख जाएगा तो अगर depreciation निकालना हो तो कैसे निकलेगा cost minus scrap divide by number of useful life तो बेटा 10,000 minus 2000 divide by 10 is equal to कितना आ जाएगा बेटा 800 तो हर साल आपके asset के value 800 रुपे से decline कर जाएगी यह हर साल मान लोग कितने साल हो गए आज खरीदा है दो साल या 5 साल बाद कितनी value बचेगी बेटा इसकी 8 into 5 कितना हो गए 4000 10,000 रुपे का asset था उसकी value 4 साल बाद कितने की बच गई 6,000 की बच गई क्योंकि 800 रुपे का depiction हर साल लग रहा है तो 5 सालों में depiction कितना लगा होगा 4000 रुपे का depression लगा होगा 10,000 की value पर 4000 रुपे का depiction लग यानि 5 साल बाद आपके asset की value कितनी रह जाएगी मात्र 6000 रुपे रह जाएगी